Good morning students, how are you बेटा? आई होप आप स्वस्थ होंगे। आज बेटा class ten plus two subject political science में अध्याय सिक्स अंतर्राष्ट्रीय संगठन के ऊपर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम जो है जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन क्या है। अंतर्राष्ट्रीय संगठन एक ऐसा संगठन है जो विश्व स्तर पर क्या करता है बेटा? शांति व सहयोग स्थापित करता है। तो बेटा अंतर्राष्ट्रीय संगठन एक ऐसा संगठन है जो एक देश के बारे में नहीं सोचता, बल्कि पूरे विश्व के देशों के लिए कार्य करता है, उसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संगठन का यदि हम उदाहरण लें, जैसे यूएनओ, संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई बेटा? 1945 में यूएनओ की स्थापना हुई। और यूएनओ के अंदर कितने सदस्य देश सम्मिलित हैं? एक सौ तिरानवे सदस्य देश सम्मिलित हैं। क्लियर बेटा? अब हम इस डायग्राम के ऊपर बात करेंगे। जैसे कि पॉलिटिकल साइंस में कार्टून आधारित क्वेश्चन पाँच नंबर में आते हैं, तो ये जो डायग्राम है वो किसका दिखाया गया है? संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रतीक के रूप में चिन्ह, के प्रतीक के रूप में चिन्ह को यहाँ पर दर्शाया गया है। और इसके अंदर जो है आप देख रहे हैं विश्व का नक्शा बना हुआ है, विश्व का नक्शा बना हुआ है। और इसके साइड में आप देख रहे हैं ये जो पत्तियाँ दर्शाई गई हैं वो किसकी हैं बेटा? ये जो पत्तियाँ हैं वो जैतून, जैतून की पत्तियाँ हैं, जो कि जैतून की पत्तियाँ हैं वो किसका जो है संकेत करती हैं? शांति, शांति का जो है शांति का जो है संकेत करती है बेटा। तो कार्टून आधारित अगर आपसे पूछ ले जाए ये जो कार्टून किसका है, तो आप बताएँ संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रतीक चिन्ह है, जो कि इसके अंदर विश्व का जो नक्शा दर्शाया हुआ है। इसके चारों ओर जो है जैतून की पत्तियाँ लगी हुई हैं और ये पत्तियाँ विश्व स्तर पर शांति व सहयोग का संकेत जो है करती हैं। ठीक है बेटा, तो ये जो है कार्टून आप अपने फेयर नोट में बनाएँगे और इससे संबंधित आप बातें लिखेंगे। नेक्स्ट, अब हम जो है इंट्रोडक्शन, परिचय के ऊपर बात करें। इस अध्याय में हम बेटा सोवियत संघ के बिखरने के बाद जो अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की भूमिका रही उसके बारे में पढ़ेंगे। सोवियत संघ का बिख-, बिख-, बिखराव कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यानवे में, और उसके बाद में विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय संगठन स्थापित हुआ और उसने जो विश्व स्तर पर महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। विश्व में जो नई नई चुनौतियाँ आई उसका सामना किया, यूएनओ ने निर्णायक भूमिका निभाई। इन चुनौतियों में एक जैसे थी क्या, अमेरिका की जो बढ़ती ताकत या शक्ति और सुधार की प्रक्रिया और उनकी कठिनाइयों की एक मिसाल जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में होने वाले बदलाव, इनके बारे में हम इस अध्याय में पढ़ेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का जुड़ाव और सुरक्षा परिषद के सुधारों को लेकर उसका विशेष दृष्टिकोण क्या था, इनके बारे में भी हम जानकारी हासिल करेंगे। और संयुक्त राष्ट्र संघ ऐसे विषयों में कोई भूमिका नहीं निभा रहा है जिसमें किसी एक महाशक्ति का दबदबा हो, तो इस अध्याय में हम अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की चर्चा करते हुए संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों, उनकी एजेंसियों के बारे में हम इस अध्याय में चर्चा करेंगे। पहला टॉपिक लेते हैं, हमें अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की क्यों आवश्यकता है। देखो बेटा, हमें अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की इसलिए आवश्यकता है क्योंकि विश्व स्तर पर शांति कायम करना और आपसी सहयोग स्थापित करना, ये किसका काम है बेटा? अंतर्राष्ट्रीय संगठन का। तो हम यहाँ पर जैसे कि कार्टून के अंतर्गत या कार्टून और टिप्पणियों हैं, तो दूसरी ओर हम पाते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ को आज की दुनिया का सबसे महत्वपूर्ण जो संगठन मानते हैं। हम उन ये यू एन कहने की जाने वाली जो ऐसे संगठन को विश्व भर में बहुत से लोग एक अनिवार्य संगठन भी मानते हैं। यह संगठन उनकी नज़र में शांति और प्रगति के प्रति मानवता की आशा का प्रतीक माना गया है। अधिकतर जो है व्यक्तियों का मानना है या कहना है कि ये एक ऐसा संगठन है जो विश्व स्तर पर शांति और प्रगति की के यहाँ तक मानवता की आशाओं का प्रतीक माना गया है। आपसी सहयोग स्थापित करने का एक महत्वपूर्ण संगठन माना गया है। हमें संयुक्त राष्ट्र संघ जैसे संगठनों की ज़रूरत क्यों है? आइए ऐसे दो लोगों के विचार हम पढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक विचार हम लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन मानवता को स्वर्ग पहुँचाने के लिए ही नहीं बल्कि उसे नरक से बचाने के लिए भी हुआ है। ये कथन किसके हैं बेटा? डेग हैमरशोल्ड के, जो कि दूसरे महासचिव थे हमारे यूएनओ के। तो बेटा इसमें ये कहा गया कि यूएनओ एक ऐसा संगठन है जो मानवता को स्वर्ग ही नहीं पहुंचाता बल्कि वो नरक से भी बचाता है। इसी के साथ साथ अगर हम दूसरे जो है कथन की बात करें, बतकी की चौपाल ठीक कहा आपने, संयुक्त राष्ट्र संघ में खूब बैठकें होती हैं, धनाधन भाषण होते हैं, खासकर आम सभा के वार्षिक सत्र में लेने, लेकिन जैसा कि चर्चिल कहते थे, हथियार लड़ाने में से बढ़िया है कि जबान लड़ाई जाए। क्या यह बात बेहतर नहीं है कि एक ऐसी जगह भी हो जहाँ दुनिया के सारे देश इकट्ठे हों और कभी-कभार अपनी बातों से एक दूसरे का जो है विचार मंथन करें और इस प्रकार से हल करें। तो देखो बेटा, इसमें यहाँ पर ये बताया गया है कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ एक ऐसी जो है मंच है जहाँ पर सभी देश इकट्ठे होकर हर समस्या के हल करें, हर समस्या के जो है समाधान कर सकता है। तो इसमें शशि थरूर ने इस प्रकार से ये बातें कही। तो इन दोनों उदाहरणों के माध्यम से हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं। तो ये दोनों उदाहरण किसकी ओर इशारा कर रहे हैं बेटा? अंतर्राष्ट्रीय संगठन हर मर्ज की दवा नहीं है, लेकिन यह जरूरी है कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन युद्ध और शांति के मामलों में मदद करता है, देशों की सहायता करते हैं ताकि हम सब की बेहतर जीवन स्थितियाँ कायम हो। देशों के बीच मनमुटाव और झगड़े होते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हमने वैर विरोध के कारण वे एक दूसरे से युद्ध ठान लें। इसकी जगह वे विभेद के मसलों बातचीत कर सकते हैं और उसका एक शांतिपूर्ण समाधान ढूंढ सकते हैं। वस्तुतः अधिकांश झगड़ों और विभेदों का समाधान बिना युद्ध के हो किया जा सकता है, लेकिन यह एक ऐसा तथ्य है जिस पर कम ध्यान दिया जाता है। तो ऐसे संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है। तो इसमें यह स्पष्ट किया बेटा कि मान लो दो देशों के बीच युद्ध की स्थिति उत्पन्न हो जाए या संभावना हो जाए तो उस युद्ध को टाला जा सकता है। मतलब आपस में बातचीत के माध्यम से जो है हर समस्या का समाधान निकाला जा सकता है। वही काम कौन करता है? अंतर्राष्ट्रीय संगठन करता है, मतलब यूएनओ करता है। इसके बाद हम देखते हैं बेटा, अंतर्राष्ट्रीय संगठन कोई शक्तिशाली राज्य नहीं होता। अंतर्राष्ट्रीय संगठन जिसकी अपने सदस्यों पर दोष चलती हो, अंतर्राष्ट्रीय संगठन का निर्णय विभिन्न राज्य ही करते हैं और यह उनके मामलों के जवाबदेह होता है। जब राज्यों में इस बात पर जो है सहमति होती है कि कोई अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाना चाहिए, तभी ऐसे संगठन कायम होते हैं। एक बार इनका निर्माण हो जाए तो समस-, हर समस्याओं के शांतिपूर्ण समाधान में सदस्य देशों की मदद देते हैं। तो इस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय संगठन की एक पर स्थापना हो जाए तो यह संगठन विश्व स्तर पर हर समस्या का समाधान निकालते हैं शांतिपूर्ण के माध्यम से, और अन्य देश भी उसकी सहायता करते हैं, मतलब मदद करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संगठन एक ऐसे तरीके के मददगार होते हैं जो राष्ट्रों के सामने अक्सर कुछ काम ऐसे आ जाते हैं जिन्हें साथ मिलकर ही करना होता है। तो कुछ मसले इतने चुनौतीपूर्ण भी होते हैं कि उनसे तभी निपटा जा सकता है जब सभी साथ मिलकर काम करें। ऐसी एक मिसाल लेते हैं। देखो बेटा, एक उदाहरण के माध्यम से अगर हम समझाएँ कि कोई एक अकेला देश जो है कई समस्याओं का जो है समाधान नहीं निकाल सकता, जैसे कि महामारियां, आतंकवाद। तो इस प्रकार की समस्याओं का समाधान सभी देश मिलकर बैठकर समस्याओं का हल निकाल सकते हैं। कुछ रोगों को तब हो मतलब ख़त्म किया जा सकता है जब विश्व के हर देश अपनी आबादी के टीके लगाने में सहयोग करें, या हम ग्लोबल वार्मिंग के एक और एग्जाम्पल लें, विश्वव्यापी ताप वृद्धि और उसके प्रभावों का ही उदाहरण लें तो वातावरण में ग्रीन हाउस गैसों के बढ़ने से तापमान बढ़ रहा है, तो इससे समुद्र तल की ऊंचाई बढ़ने का भी खतरा उत्पन्न हो रहा है।
अगर ऐसा हुआ तो विश्व के समुद्री तटीय इलाके जिसे बड़े से बड़े शहर भी शामिल हैं तो डूब जाएँगे। तो हर देश अपने अपने जो तरीके से ग्लोबल वार्मिंग के दुष्प्रभावों का समाधान ढूंढ सकता है। तब भी अतः सबसे प्रभावी कार्य समाधान तो यही है कि वैश्विक ताप वृद्धि को रोका जाए। इसके लिए विश्व के बड़े औद्योगिक देशों का जो सहयोग करना जरूरी है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं मिल बांटकर ही जो है विश्व स्तर की समस्या को हल कर सकते हैं और ऐसा ही इस प्रकार का ही काम कौन करता है? यूएनओ करता है, मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ करता है। तो यहाँ पर हमने क्या बताई, अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जो है आवश्यकता, जो हर समस्या विश्व स्तर की जो समस्या है उस समस्या को आपस में मिल बांटकर जो है अन्य देश, सभी देश मिलकर जो है हर समस्या का समाधान निकालते हैं आपसी सहयोग के माध्यम से। अब बेटा हम लेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ के राष्ट्र संघ के विकास के ऊपर। बेटा संयुक्त राष्ट्र संघ का विकास कैसे हुआ? तो देखो बेटा, पहले विश्व युद्ध की बात करें हम 1914, 1914 से 1918 तक जो है प्रथम विश्व युद्ध लड़ा गया। तो इस युद्ध में हम देखते हैं जो झगड़े, जो युद्ध हुआ, उस झगड़े या युद्ध का निपटारा के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या संगठन बनाया गया, मतलब यूएनओ की स्थापना की गई। तो देखो बेटा, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो संगठन बनाया गया 1914 से 1918 के दौरान जो युद्ध लड़ा गया, उस युद्ध से झगड़ों का निपटारा करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाने का प्रयास किया गया। तो जिसके परिणाम स्वरूप, जिसके परिणाम स्वरूप मतलब league of nation, league of nation का जन्म हुआ। ध्यान से सुनेंगे बेटा, यहां पर यह बताया गया कि प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 18 के दौरान लड़ा गया, तो उस युद्ध या झगड़े को निपटारा करने के लिए विश्व स्तर पर एक संगठन जो है स्थापित करने का प्रयास किया गया और जिसके परिणाम स्वरूप क्या लीग ऑफ नेशन की स्थापना हुई। ठीक है बेटा, मतलब यूएनओ की स्थापना इस दौरान नहीं हुई बेटा, पहले क्या हुआ, लीग ऑफ नेशन की स्थापना हुई बेटा, उसका जन्म हुआ। फिर हम देखते हैं कि उन्नीस सौ उनतालीस, से 1945 के दौरान द्वितीय विश्व युद्ध लड़ा गया। इस दौरान द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हम देखते हैं काफ़ी लोग मारे गए और काफ़ी लोग घायल हुए। तो इस युद्ध में हम देखते हैं एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन सहयोग करने के उपाय और सूचनाएँ जुटाने में मदद तो करते हैं, लेकिन ये जो हम देखते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो लीग ऑफ नेशन की स्थापना की गई थी वो मतलब कारगर सिद्ध नहीं हो पाया, सफल नहीं हो पाया, मतलब असफल हो पाया। और उसके बाद हम देखते हैं 1945 में यूएनओ का, संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किया गया। ठीक है बेटा, यहाँ पर जो देखने को मिलता है बेटा एक डायग्राम हमने यहाँ पर दर्शाया। इस डायग्राम में क्या दर्शाया गया है बेटा, यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ के जो है संरचना वह उसके प्रमुख अंग के ऊपर दर्शाए गए हैं। यदि हम अंग की बात करें, यूएनओ के छह अंग हैं: सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, आम सभा, महासभा जिसको बोलते हैं, आर्थिक और सामाजिक परिषद, न्यायसत्ता परिषद और सचिवालय। क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है संयुक्त राष्ट्र संघ के जो है अंग बताओ। तो सबसे पहले लेते हैं सुरक्षा परिषद। सुरक्षा परिषद में बेटा पंद्रह सदस्य हैं, जो कि पांच स्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी सदस्य हैं। टोटल पंद्रह सदस्य है बेटा। ठीक है, पांच स्थायी सदस्य कौन कौन से हैं बेटा? चीन, फ्रांस, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, ये पांच स्थायी सदस्य हैं जिनको वीटो पावर या निशेष अधिकार प्राप्त होता है। इसके जो दस अस्थायी सदस्य हैं बेटा का चुनाव आम सभा द्वारा दो वर्षों के लिए सभी सदस्य मतलब नियुक्त किए जाते हैं। नेक्स्ट लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन की अगर हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन इसमें पंद्रह न्यायाधीशों का चुनाव नौ वर्ष के लिए आम सभा और सुरक्षा परिषद दोनों में पूर्ण बहुमत द्वारा होता है। और इसका मुख्यालय कहाँ है बेटा? हेग में।
कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायालय का हेग में मुख्यालय है। नेक्स्ट तीसरा हम लेते हैं आम सभा, जिसको महासभा बोला जाता है। एक सौ तिरानवे सदस्यों के प्रतिनिधित्व करती है महासभा। सभी को एक समान मत प्रदान किया जाता है। प्रमुख निर्णयों के लिए दो तिहाई और बाकी में सामान्य बहुमत को जरूरत निर्णय सभी सदस्यों पर बाध्यकारी नहीं होती। अगला जो अंग है आर्थिक और सामाजिक परिषद। सदस्यों का चुनाव आम सभा द्वारा तीन वर्षों के लिए किया जाता है। सभी भौगोलिक क्षेत्रों को जो है प्रतिनिधित्व देते हुए चौवन सदस्य हैं। नेक्स्ट अगला आता है बेटा न्यायसंहिता परिषद। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो न्यायसंहिता प्रणाली के अंतर्गत आने वाले ग्यारह ट्रस्ट जो है हैं और हालाँकि न्यायसंहिता परिषद बेटा एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे से यह परिषद स्थगित कर देगा, मतलब इसका महत्व खत्म हो गया बेटा। नेक्स्ट अगला आता है सचिवालय। सचिवालय अन्य प्रमुख संगठनों के कार्यों के लिए स्थापित किया जाता है। इसका प्रधान जो कौन होता है? महासचिव होता है बेटा, जिसकी नियुक्ति कौन करते हैं बेटा? सुरक्षा परिषद की सलाह पर ही की जाती है पाँच साल के लिए। तो ये बेटा क्या थे? संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग थे। जबकि संयुक्त राष्ट्र संघ की कुछ एजेंसियां हैं, जैसे कि अन्य इकाइयों में हम लेते हैं मानवाधिकार उच्च उच्चायोग कार्यालय। इसके साथ साथ हम देखते हैं विशेष एजेंसियां हैं, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, खाद्य एवं कृषि संगठन, संयुक्त राष्ट्र संघ शैक्षणिक व वैज्ञानिक संस्कृति संगठन, W H O, I M F, I M O, ये सभी क्या हैं? कुछ एजेंसियां हैं। इसके साथ साथ हम देखते हैं डब्ल्यू टी ओ, सहायक निकाय, कार्यक्रम और कोष, या हम देखते हैं मानवाधिकार से संबंधित बेटा, टिकाऊ विकास से संबंधित, महिलाओं की स्थिति से संबंधित विशेष कार्यों के लिए जो है एक आयोग, क्षेत्रीय आयोग, ठीक है बेटा, ये सभी क्या है? यूएनओ के जो है कुछ एजेंसियां हैं। तो इस डायग्राम को भी आप नोटबुक में बना सकते हैं बेटा। आगे जो मैं बात कर रहा था लीग ऑफ नेशन के ऊपर, मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ के विकास के ऊपर ही बात कर रहे थे। हम चल रहे थे 1945, मतलब उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 द्वितीय विश्व युद्ध लड़ा गया, तो लीग ऑफ नेशन उसमें कारगर सफल नहीं हो पाया बेटा, सक्षम नहीं हो पाया। तो इस वजह से ही क्या यूएनओ, मतलब यूएनओ की स्थापना कब की गई? 1945 में बेटा।
1945 में स्थापित यूएनओ की स्थापना की गई। उस दौरान कितने सदस्य देशों ने चार्टर पर हस्ताक्षर किए थे बेटा? इक्यावन देशों ने हस्ताक्षर किए थे। और इसमें हम देखते हैं कि बेटा दो विश्व युद्ध के बीच लीग ऑफ नेशन जो नहीं कर पाया उसे कर दिखाने की कोशिश किसने की? यूएनओ ने की। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो उद्देश्य क्या था? अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों को रोकना और राष्ट्रों के बीच आपसी सहयोग स्थापित करना था बेटा। इसके साथ साथ हम देखते हैं इसकी स्थापना के पीछे यह आशा काम कर रही थी कि यह संगठन विभिन्न देशों के बीच जारी रहे और झगड़ों को जो है रोकने का काम करेगा, जो आगे चलकर युद्ध का जो रूप ले सकते हैं। अगर युद्ध छिड़ जाए तो शत्रुता के दायरे की सीमित करने का प्रयास करेगा बेटा। झगड़ों को जो है अक्सर सामाजिक व आर्थिक विकास के अभाव में खड़े होते हुए हैं, इसलिए संयुक्त राष्ट्र संघ की एक मंशा पूरे विश्व में सामाजिक व आर्थिक विकास की संभावना को बढ़ाने के लिए विभिन्न देशों के साथ जो है एक साथ लाने का प्रयास करने का अथक प्रयास कौन करेगा? यूएनओ मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ करेगा। मतलब हम अगर ये कह सकते हैं कि विश्व स्तर पर जब आपसी झगड़े उत्पन्न होते हैं या युद्ध के कगार पर एक देश दूसरे देश के सामने ठीक सामने युद्ध लड़ने के लिए तत्पर रहता है, तो उस युद्ध को टालने की कोशिश कौन करता है? यूएनओ करता है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन करता है। विश्व स्तर पर शांति कायम करने का प्रयास किया जाता है, आपसी जो है बातचीत के माध्यम से समस्या को हल करने का प्रयास किया जाता है। 2011 तक अगर हम यूएनओ के जो सदस्य देशों की बात करें तो मैंने आपको बताया भी था स्टार्टिंग में ही एक सौ तिरानवे सदस्य देश, इसमें लगभग सभी स्वतंत्र देश शामिल हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो आम सभा, जिसको हम बोलते हैं महासभा, के हर एक सदस्य को एक वोट हासिल है। इसकी सुरक्षा परिषद में पाँच स्थायी सदस्य हैं, जो कि मैंने बताया था आपको कौन कौन से पाँच सदस्य हैं स्थायी: अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। दूसरे विश्व युद्ध के तुरंत बाद के समय में ये देश सबसे ज़्यादा ताकतवर थे और इस महायुद्धों के विजेता भी रहे हैं, इसलिए इन्हें स्थायी सदस्यों के रूप में चुना गया है। और संयुक्त राष्ट्र संघ का जो सबसे अधिक दिखने वाला सार्वजनिक जो चेहरा और उसका जो प्रधान प्रतिनिधित्व होता है वो कौन होता है बेटा? महासचिव होता है, महासचिव होता है। वर्तमान में अगर महासचिव की बात करें तो कौन है? एंटोनो, एंटोनियो गुटेरस।
एंटोनियो गुटेरेस वर्तमान जो है यूएनओ के महासचिव हैं। उन्होंने यह पद 1 जनवरी 2017 को संभाला। ये उन्नीस सौ पचानवे से 2002 तक क्या पुर्तगाल के प्रधानमंत्री रहे और 2005 से 2015 तक United Nation High Commissioner for Refugees रहे हैं। तो ये बातें हमने क्या बताई बेटा, संयुक्त राष्ट्र संघ या यूएनओ के विकास के ऊपर हमने आपसे साझा किया। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से हमने किन किन जो है टॉपिक के ऊपर जो है डिस्कशन किया, एक बार मैं आपको बता दूं। पहले हमने लिया अंतर्राष्ट्रीय संगठन क्या है, फिर हमने लिया अंतर्राष्ट्रीय संगठन की आवश्यकता, फिर हमने लिया अंतर्राष्ट्रीय संगठन के अंग, फिर हमने लिया अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जो विकास, अंतर्राष्ट्रीय संगठन का विकास। तो इन क्वेश्चनों को अपनी फेयर नोटबुक में आप राइट करेंगे, चैप्टर को रीड करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है आपसे यूएनओ की जो है एजेंसियों के ऊपर जो है आपसे चर्चा करेंगे। Okay, nice talking to you बेटा, थैंक यू.